नमस्कार दोस्तों, मैं Rahul Yadav स्वागत करता हूं आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल अरे study jakhanian में। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग माध्य माध्यिका बहुलक और परिसर पढ़ने वाले हैं। दोस्तों जो आपके आने वाले परीक्षा आरआरबी एनटीपीसी में इससे ज़रूर एक या दो क्वेश्चन, एक या दो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछता है। तो चलिए दोस्तों इस, इसे आज हम लोग इसके बारे में बहुत बढ़िया से पढ़ लेते हैं। तो दोस्तों हम लोग इसमें देखिए एक क्वेश्चन लिखा हूँ और इस क्वेश्चन के माध्यम से हम लोग माध्य माध्यिका बहुलक और रेंज चारों पढ़ लेंगे। तो दोस्तों पहले हम लोग माध्य निकालना सीखते हैं। माध्य माध्य कैसे निकालते हैं देखिए। माध्य दोस्तों माध्य निकालने का सूत्र होता है कि इन सभी संख्याओं को जोड़कर, इन सभी संख्याओं को जोड़कर और ये संख्याएं जितनी हैं उतनी संख्या से इसमें भाग दे देंगे। तो दोस्तों भाग देने के बाद जो आपका भागफल आएगा वही माध्य हो जाएगा। और दोस्तों इसी में सेम औसत में भी यही होता है, सभी संख्याओं को जोड़कर और जितनी संख्याएं हैं उन संख्याओं से भाग दे देते हैं। तो दोस्तों माध्य और औसत दोनों एक ही चीज़ है। समझिए यदि आपको माध्य आ गया तो आप औसत भी निकाल लेंगे और यदि आपको औसत आ रहा है तो आप माध्य निकाल लेंगे। तो दोस्तों इन सभी संख्याओं को जोड़ते हैं। देखिए आठ प्लस फिर जीरो जीरो प्लस फिर तीन जोड़ेंगे तो आठ तीन ग्यारह हो जाएगा, ग्यारह फिर तीन जोड़ेंगे तो ग्यारह तीन चौदह हो जाएगा। फिर देखिए फिर इसमें आपको एक जोड़ना है, प्लस वन हो जाएगा तो कितना हो जाएगा पंद्रह, पंद्रह सात बाईस, फिर प्लस इसमें चार जोड़ेंगे तो बाईस चार कितना हो जाएगा छब्बीस। फिर दोस्तों इसमें प्लस वन करेंगे छब्बीस एक सत्ताईस, फिर दोस्तों सत्ताईस के बाद चार जोड़ेंगे, सत्ताईस प्लस चार इकतीस हो जाएगा, फिर इकतीस प्लस चार हो जाएगा आपका पैंतीस, पैंतीस। देखिए दोस्तों अब इन संख्याओं को गिन लेते हैं कितनी है। तो दोस्तों एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ये संख्याएं दस है। और दोस्तों इन सभी संख्याओं को जोड़ने पर आपका पैंतीस आया, तो इसमें दस से भाग देते हैं क्योंकि ये सभी संख्याएं दस हैं और इनको जोड़ने के बाद कितना है पैंतीस। तो दोस्तों इनको जोड़ने के बाद आया है आपका पैंतीस बटा के दस, इससे इसमें भाग दे देंगे तो आपका आ जाएगा तीन दशमलव पाँच। आपका माध्य निकल कर आ गया, माध्य आपका हो जाएगा तीन दशमलव पाँच। अब दोस्तों माध्यिका कैसे निकालेंगे देखिए ध्यान से। माध्यिका कैसे निकालते हैं, माध्यिका बराबर बहुत ही आसान है। माध्यिका, माध्यिका निकालने के लिए दोस्तों इन संख्याओं को आपको बढ़ते क्रम में या घटते क्रम में लिखना होगा। तो दोस्तों इन संख्याओं को की तरह आप आरोही क्रम में लिखिए या अवरोही क्रम में। तो दोस्तों आरोही क्रम में लिखते हैं, किसी में लिखिएगा, आरो अवरोही क्रम में लिखिए या आरोही क्रम में लिखिए, दोनों लिखेंगे तो अभी भी आपका आंसर एक ही आएगा। तो दोस्तों आरोही क्रम में लिख लेते हैं। आरोही क्रम में लिखेंगे तो बढ़ते क्रम में, तो पहले लिखेंगे सबसे छोटी वाली संख्या, सबसे छोटी वाली संख्या है इसमें जीरो, तो यहाँ पर जीरो लिखेंगे। फिर इसके बाद जीरो से बड़ी एक है तो एक लिखेंगे। फिर इसके बाद देखिए एक से बड़ी एक दो बार है तो दोनों को लिख लेंगे, फिर एक। फिर इसके बाद दो इसमें है नहीं, है नहीं, तीन है तो तीन कितने बार है, देखिए एक दो, दो बार तीन है तो यहाँ पर तीन लिख लेते हैं, तीन दो बार। फिर इसके बाद देखिए तीन से बड़ा चार, चार कितने बार है, तीन बार, तो चार लिख लेंगे, चार तीन बार। इसके बाद दोस्तों पाँच, पाँच को देखिए पाँच नहीं है, पाँच से बड़ा। इसके बाद छः, छः भी नहीं है, सात है, सात कितने बार है, एक है, तो इस बार लिख देंगे सात। अब इसके बाद सात से बड़ा आठ, आठ एक, आठ एक बार है तो यहाँ पर आठ लिख लेते हैं। अब देखिए, अब देखिए कैसे माध्यिका निकालेंगे। दोस्तों माध्यिका निकालने के लिए, माध्यिका का मतलब होता है मीडियन, मीडियन का मतलब बीचे में। दोस्तों जब संख्याएं देख लीजिए, इन सभी संख्याओं के बीच में कौन वाली संख्या है, इन सभी संख्याओं के बीच में कौन संख्या है, तो दोस्तों देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ये संख्याएं दस है। तो दोस्तों पाँच तो इधर से लेंगे, पाँच तो इधर से, तो इसके इसके बीच में कोई कुछ बचा नहीं। तो दोस्तों जब, जब संख्याएं सम हो तो जब आप आधा आधा करेंगे तो बीच में कुछ नहीं बचेगा, तो इसका मतलब गलत हो जाएगा। यदि ये, यदि यहाँ पर नौ रहती तो एक चार इधर करते, चार एक इधर करते, तो दोस्तों बीच में एक संख्या बचती तो वो हो जाती माध्यिका आपकी। लेकिन इसमें सम है तो सम में कैसे करेंगे, देखिए सम में करेंगे दोस्तों, जो चार, चार ठो इधर से लेंगे, एक दो तीन चार, चार ठो इधर से ले लिया आप। इसके बाद चार ठो इधर से ले लेते हैं, एक दो तीन चार, चार ठो इधर से ले लेंगे। इसके बाद देखिए आपका बचा ये दो वाली संख्या, दो ठो, तो इन दो संख्याओं में से कौन माध्यिका होगा, कैसे कितना, कितना माध्यिका होगा, तो देखिए दोस्तों माध्यिका निकालने के लिए अब इन दोनों संख्याओं को जोड़कर इसमें दो से भाग दे देते हैं। तो दोस्तों चार प्लस तीन, चार प्लस तीन कितना हो जाएगा, सात, सात बटा के दो, इस दो से काटेंगे सात को तो कितना हो जाएगा आपका तीन दशमलव पाँच। माध्यिका आपका हो गया तीन दशमलव पाँच। दोस्तों आपका माध्य भी तीन दशमलव पाँच ही आया था, यानी कि आपका माध्य और माध्यिका दोनों तीन दशमलव पाँच ही निकल कर आया है। दोस्तों अब बहुलक देखते हैं, बहुलक क्या होता है, देखिए बहुलक क्या होता है।
दोस्तों बहुलक, बहुलक का मतलब क्या होता है? बहुलक मतलब बहुत, बहुत, बहुलक, बहुत मतलब कौन संख्या का बहुत ज़्यादा मात्रा हो गई तो वो ओकर बहुलक हो जाई। दोस्तों देखिए बहुलक, इन संख्याओं का बहुलक क्या होगा? तो बहुलक का मतलब जौन संख्या में ज़्यादा बार है वह बहुलक होई। तो बहुलक देखिए आठ एक बार है, जीरो भी एक बार है, तीन दो बार है, एक एक बार है, सात एक बार है, और इसमें दिखाई दे रहा है चार जो है आपका तीन बार। तो दोस्तों बहुलक होगा आपकी सबसे ज़्यादा संख्या किसकी है? चार की। तो बहुलक हो जाएगा आपका चार। बहुत आसान है, मात्र एक लाइन का समझिए कि एक लाइन का आंसर, लेकिन आपको पता करना जरूरी है दोस्तों। यदि आपको नहीं आएगा तो इस छोटी-छोटी बातें को परीक्षा में आप भूल जाएंगे। और दोस्तों देखिए रेंज क्या होता है, रेंज जो आपका परिसर, परिसर क्या होता है देखिए ध्यान से समझिए, बस आपको दस मिनट लगेगा, बहुत वीडियो छोटी ही होगी। दोस्तों परिसर क्या होगा, जब आपसे इन संख्याओं का परिसर पूछ दे तो दोस्तों परिसर निकालने के लिए, परिसर निकालने के लिए आपको पहले सबसे बड़ी वाली संख्या खोजना है। सबसे बड़ी वाली संख्या इसमें से कौन सी है? आठ है, तो सबसे बड़ी वाली संख्या लेंगे। फिर इसके बाद इसमें से सबसे छोटी वाली संख्या घटा देंगे, तो सबसे छोटी वाली संख्या कौन है? जीरो है, तो इसमें से जीरो घटाएंगे तो आपका परिसर कितना आ जाएगा? परिसर आपका आठ ही होगा। दोस्तों यदि जीरो नहीं रहता, देखिए आपका परिसर निकल कर आ गया है आठ होगा। अब देखिए थोड़ा सा और समझा रहा हूँ आपको, यदि आठ है यहाँ पर, अगर इसमें जीरो नहीं रहता, जीरो नहीं रहता तो तब क्या होता? आठ, और अब जीरो से बड़ी वाली संख्या यानी सबसे छो-, छोटी संख्या आप कौन सी बची है इसमें से एक, तो दोस्तों आठ में से एक निकालेंगे तो कितना हो जाएगा आपका, आठ में से एक गया सात, तब आपका परिसर सात हो जाएगा। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि माध्य, माध्यिका, बहुलक और परिसर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। दोस्तों इस पर हम लोग अगले वीडियो में क्वेश्चन को देखेंगे। यदि आप लोगों को अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिए।